सबी को जैन दोस्तों आप सबी का हार्दिक सवगत है जैन दी रेक्शन्स पर आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज हम आपके लेटेस्ट और बहुत ही इंट्रोस्टिंग वीडियो लेकर आएं जिसमें आप देखेंगे भारत की बेटी और आपने को मिलेगा तो इसे हम तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताके मापके इसी लेटेस्ट इंट्रोस्टिंग और इंपॉर्टन वीडियो लाते रहें तो चलिए पहली ये वीडियो देखते हैं और हम इसके बारे में बात करेंगे ज जहां एक तरफ सौधिया में में बहुत बड़े-बड़े मुजिक कॉंसोर्ट हो रहे हैं जहां एक तरफ हर्फ में अरब की सरजमीन पर 27 अकड की मंदिर बन रही है प्रान पतिष्टा हो रही हैं जहां एक तरफ अरब में अल्कोहल जो हो उनके ब्यूरोक्रेट और जो ब FIFA World Cup की बात हो रहे है, IPL World Cup की बात हो रहे है, beauty contest भी हो रहे हैं, दो सल पहले भी हुए है, और ये जो Roomy, जो 27 साल की है, क्या नाम है, Roomy Alkahtani, ये already Miss Arab है, already Miss Arab है ये, अब ये Miss Universe में आ रही है, तो ये एक बहुत बड़ा indication है, यह एक बहुत बड़ा माद दर्शक है, पाकिस्तान और भारत के मुसल्मानों को अपने आपको रिफॉर्म करने का, बहुत बड़ा है, नहां एक तरफ अरब में, मतलब अरब में रहने वाली औरते खवातीन भी हज और उम्रा जो है, वो अपने मर्द के साथ जाकर करती थी, अब देखिए आप अरब में औरतों को जब बाइलेक्टरल रिलेशन होते हैं, या अलग-अलग कंट्रीज से जब बड़े लीडर्स आते हैं, तो वहाँ पर महिलाओं का एक इंपर्टेंट रोल दिया जा रहा है, अच्छा मोहमद बिन सल्मान साब ने क्या किया है, औरतो को अब ड्राइविंग लाइसन्स दे दिया है, कि अब वो अकेले अकेले व्राइफ कर सकती है, अच्छा हज में भी, हज में भी अब उन्हें का है कि अब अकेले जाकर कर सकते हो आप लोग, फिर मुहमद बिन सल्मान ने क्या किया है, कि भई पास्पोर्ट में एक गारजि किया है, बहुत इंपेशन सिस्ट्रम को, हमारी IIT को भी ले करके मुहमद बिन सल्मान ने मोदीजी से बात की है, IIT, तो अब आप सोचों के अरब जिसको बहुत conservative और बहुत मतलब रस्म और रिवाज में जो बन्धा हुआ था, आज वो अरब ये मान चुका है कि हमको इस य जितने भी चीजे reform हो रही है, जो नई पीड़ी आ रही है, जो reformation बाकी देशों में आ रहा है, वो हमें भी ले करके आना पड़ेगा, और जिस हिताब से photo shoot रूमी अल्कहतानी ने करवाया है, ला इलहा इल्ला मुहमद रसूल इल्ला का एक बहुत बड़ा प्रश्वंडा ले करके, भारत के मुसल्मान और पाविस्तान के मुसल्मानों के लिए तो बहुत बड़ी बात हो गई होगी, लेकि अरब कोई बात नहीं है, अरब तो बहुत अच्छे से इसको मतलब promote कर रहा है, हाँ मैं यह जरूर कहूंगी कि यह जो 27 परश की रुमी जी है, जो इस मोशल मेडिया पर काफी वाइरल है, काफी और आग से वाइरल है, मतलब एक जमान इसको आरे है और जिस हिसाब से मैंने इनका इंस्टाग्राम पी सर्च किया है, थोड़ी दिर पहले जब आपने क मतलब स्किन पर बहुत धियाम दिया है और एक्सराइज योगा तो मैं कभी छोड़ती ही नहीं हूँ, तो इनको देख करके मुझे ऐसा लगा है कि नहीं थोड़ी पर पीछे रह जा रही हूं और क्या गजब का फिगर बनाया है इनोंने, मुझे देखो निम्रा मैं बहुत decision महिलाओं के लिए बहुत ज़रूरी होता है और एक quintessential example महिलाओं को बनना भी बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, महिलाएं भी उतने ही दर्द से पैदा होती है लड़क बेटियां जितने दर्द से बेटे पैदा होती है तो अगर हमारा एक factor, हमारी सुंदर्ता है हमारा figure है, हमारे hair है, हमारी हसी है, हमारी चंचल हरकते हैं, तो हम उसमें भी अपने career को देख सकते हैं. Even आपके साथ, Nimra, मैं जब session में बैठी हूं कई बार, तो मैंने कहा है, कि सिर्फ academic qualification हमारे career का base नहीं हो सकता है. मैंने कई बार कहा है, कि हमारे देश की और बाहर देशों की बेटियों को भी singer भी बन सकती है, उसमें भी career होता है, sports person बन सकती है, उसमें भी career होता है, swimmer बन सकती है, उसमें भी career होता है, model बन सकती है, उसमें भी career होता है, actor, actress बन सकती है, उसमें भी career होता है, तो करियर बहुत सारे चीज़ों में होता है, बस हमें इन्हांस करने का तरीका आना चाहिए और पेरेंट्स का सपोर्ट होना चाहिए, जैसे आपके यहां में एक यूट्यूबर के साथ बैटती हूँ, महविश, वो शायद मॉडलिंग करती है, और उनका फिगर, उनका फिग काफी पोडोग्राम मेरे पॉपप पे आते हैं, आपको भी चांस लेना चाहिए, देफिनट लेना चाहिए, और इस यूणिवर्स के रहती है, आप इस देंती पर रहती है, इस दुनिया में रहती है, तो इस दुनिया के हिसाप से तो आपको दोड़ लगानी कुशेगी, और अगर आप इस दुनिया के इसाफ से दौड नहीं लगाईएगा, तो आप बहुत पीछे रह जाईएगा, और उसका सबसे बड़ा रिजन है, कि आज पाकिस्तान खबरिस्तान के कगार पे आ चुका है, आज पाकिस्तान का कोई वैल्यू नहीं है, अब आती है दूसरी बा सकता है, अरब अपने बेटियों को मतलब मिस यूनिफर्स के ग्राउंड पर उस प्लाटफॉर्म पर उतार सकता है, ला इलहा इलाला मुहम्मत रसूल अल्ला के बैनर के साथ फोटो शूट करवा सकता है, तो हम मैं नाजिया और निम्रा क्यों नहीं कर सकती है, बिलकुल कर सकती है, इवन आपके साथ ही शायद मेरा एक सेशन साथ जिसको बहुत वाइरल किया गया था, कि नाजिया एक फ्लॉप मॉडल है, पर मैंने अपने जिंदीगी में कभी मॉडलिंग नहीं की है, हाँ, एक्टिंग और मॉडलिंग के बहुत सारे असाइनमेंट और बहुत सा मेरे बेटे के स्कूल में बेस्ट मडल ऑफ स्कूल के लिए में उसके साथ मॉडलिंग की है, जो काफी फोटो मेरे इंस्टाग्राम पे भी है, और मैं उसको मैंने बहुत प्राओड फील किया था कि बीग a single mother, मैं अपने बेटे के साथ रां पे चल रही हूँ, मैं मोडलिं कर रहे हूं अपने बेटे का हाथ पकड़ करके और मैंने क्राउन भी जीता था और मेरा बेटा बहुत कुछ हुआ था कि मिस्स प्रोस्नालिटी का क्राउन जीता था मैंने तो फिर मैंने उसको ठीक भी करवाया था कि मैंने बेटे को कुछ करने की यह किया है अगर निम्रा आपको कोई लूजर कह रहा है आप लूजर नहीं है लोग आपको कह करके लूजर बनाने की कोशिश में लगे हुए है और खास करके मुसल्मान आप निम्रा दिल पे हाथ रख करके सोचिए और कहिए मुझे किया हमें कोई Christian, Yehudi, Hindu इस religion के कोई भी मर्द हमें ट्रोल करते है या हमें बैइजद करते हैं या हमें जलील करने की कोशिश करते हैं नहीं करते हैं आप मेरे गर के परिवार वालों ने एक चीज़ बता दिया है कि औरतों का काम है आधा सलबार खोलना और बच्चे पैदा करवाना, that's it, यही काम है, क्योंकि एसलाम के हिसाफ से तो sexual relation है, वो भी बड़े शर्तों के साथ है, तो क्या हमारे जो मुसल्मान जो भाई है, जैसे इमाम मुक से शागी की है, और उस सनातनी लड़की ने अपने नौ महीने के पीरियर्ट के कून से सीच करके दो हिंदू पेट से मुसल्मान बच्चा जनम हुआ है, तो अब वो भी इमाम बनेगा, तो क्या वो भी उन शर्तों को मान रही होगी, जो इसलामिक शर्थ हमारे है, क्या हो रहा है, और हमारे मौलवी मुल्ला कैमरा पर कह रहे हैं, कि नहीं आप अनल सेक्स नहीं कर सकते हैं, नहीं आप ऐसे सेक्स नहीं कर सकते हैं, वैसे सेक्स नहीं कर सकते हैं, तो अब आप सोचो, कि अशलीलता का नंगा बाजार मुसल्मान बेटियों ने खोला है, या मुस काफी पसंद आया है हो जहां पर अपनी परसनल लाफ में बात की्istle साहुदी औरेभिया के बारे में जहां पर हम देख रहे हैं कि महमत कि बिन सल्मान साथी आरेमान में कितने सारे समस् freaked के का Rig भारत और पाकिस्तान के जो शांतियों दूथ हैं चाहिए वो बदलना नहीं चाहते या फिर वो बदलाव से डरते हैं तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आयो गया अगर आपको वीडियो अच्छी लगिए तो इसे लाइक और शेयर जरू करते हैं अपने अपने और आपको आपको काफ़ी जरुटी को अच्छी लगिए वीडियो वीडियों पाघक।